Hello everyone, welcome to सरकारी स्टडी पॉइंट So, आज आपा डिस्कस करन जा रहे हैं The Most Awaited Question Data Interpretation Jail Warden Exam Set B Evening Shift On 29.08.2021 So, question पढ़ दियां हेट दित्ती सारनी एक प्रिख्या विच शे वक वक विश्या विच पंज विदियार्थयां द्वारा प्रापत अंका दि प्रतिशक्ता दिन दी है Question देखो इस question आपानू students दित्ते ने ते ओना दे maximum marks किनने subjects ने? Hindi, English, Math, Science, Computer and History 6 subject हुन नीचे दित्ते होई ने Students A, B, C, D, E हुन सब्तो पहला इस दा फर्स्ट क्वेस्टन रीड कर दियां What is the overall percentage of student E विदियार्थी E दी समुच्ची प्रतिशक्ता की है कि मैं find out करांगे? विदियार्थी E दी सारे subjects दे विच्चो ए पर्सेंटेज दे विच मार्क्स दित्ते होए ने So 80% किन्ना हो जेगा? 120 75% 150 95% 285 34% 17 54% 54 66% 85 इनना सारे नों एड करांगे अपने कुल किन्ना अमाउंट आजाएगा? 7910 हुन इसनों compare किन्ने नल करने total marks total marks अपने कुल किन्ने हो जानगे? इनना सारे नों एड करके 1050 sorry is the total 791 आएगा So इसनों जो दो अपर डिवाइड करांगे 791 डिवाइड बाई 1050 multiply by 100 is equals to 75.33 that is the answer की आजेगा option C next question read कर दिया what are the average marks obtained by all the 5 students in history history दे विच आपा average marks calculate करने है So इस देले सब्तों पहलां की करांगे? directly इनना दे percentage दी average ले ले लवांगे जो दो इनना सारे नों एड किता 62 प्लस 82 प्लस 34 प्लस 92 प्लस 66 is equals to is equals to double 3 6 double 3 6 दी average की होएगी total number of subject आपान किनने दित्ते होए ने? 5 5 नाल दिवाइड करांगे अपने कोल average किननी आगी? 67.2% हुन history दे total marks किनने 250 250 दा आपा 67.2% करांगे किनना आजेगा 168 so is the answer कि आजेगा option A 168 is the right answer third question read कर दे हैं which student has scored least marks? सबतो cut number कि student नों मिलेने? सबतो पहलना देख दे हैं E, E options च नहीं है cross कर दो जित्या आनल देखिए A दे हर एक subject दे विच्चो complete जादा number आए ने so A नू भी छट दो हुन आपा find out करांगे B, C and D हुन जो दो B नू calculate करांगे ता इनना दे percentage marks एत्थ लिख लेनने है B देख इनने आजांगे 97.5 168 234 12.5 84 and 205 ओसे दरा C दे marks किनने आजांगे 142.5 50 252 14 94 and 85 D दे दे marks 90 190 190 186 16 74 and 230 हुने इनना सर्य अंदर टोटल आपा लिख लमाँगे B दे टोटल मार्क्स किनने होगे 801 801 out of 1050 C दे टोटल मार्क्स किनने होगे 637 0.5 divide by 1050 D दे टोटल मार्क्स किनने आजांगे 786 out of 1050 तब परसेंटेज फाइंड आट करन दी जरूरत नहीं पाएगी सब्तोट मार्क्स किनने C दे ने So option C is the right क्योंकि अपना जो नीचे है number 1050 सारे अंच सेम है मार्क्स होना दे उस दे सब्तोट So friends ऐसे तरह option C right answer data interpretation दा question बहुत easy सी जल्दी solve हो गया इस वीडियो नो जाद तो जाद शेयर कर दो and चैनल नो सब्सक्राइब कर लो तांके तो अनो जदो भी कोई नवी वीडियो आवे उस दो नोटिफिकेशन मिल जावे तन वाद